प्रिय छात्रों, आज हम लोग त्रिकोणमिति के अंतर्गत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट का स्टडी करेंगे। रिजल्ट है cos 18 degree equal to होता है root over ten plus two root five upon four. इस रिजल्ट को प्रूफ करने के लिए हमें दो फार्मूला पहले से पता होना चाहिए। एक तो साइन 18 डिग्री का वैल्यू पता होना चाहिए जो कि root five minus one upon four होता है, और एक फंडामेंटल आइडेंटिटी पता होना चाहिए sine square theta plus cos square theta equal to one. यदि आपको साइन 18 डिग्री का वैल्यू पहले से नहीं पता हो तो हमारा पिछला वीडियो देखिएगा जिसमें हम इसे डिराइव किए हैं। चलिए हम इसका प्रूफ देखते हैं। तो हम पहले से जानते हैं कि sine 18 degree equal to होता है root five minus one upon four और sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। यहाँ से cos square theta equal to हो जाएगा one minus sine square theta. अब दोनों पक्षों में theta equal to eighteen degree put कर देंगे तो हो जाएगा cos square eighteen degree equal to one minus sine square eighteen degree. फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा cos square eighteen degree equal to one minus sine eighteen degree का वैल्यू पुट कर देंगे root five minus one upon four, तो हो जाएगा one minus root five minus one upon four whole square. फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा cos square eighteen degree equal to one minus root five minus one whole square upon four square. फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा cos square eighteen degree equal to one minus root five minus one का होल स्क्वायर हम ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे कैलकुलेट कर लेंगे, जो कि A square plus B square minus two A B होता है। इसलिए हो जाएगा root five square plus one square minus two root five और अपान सिक्सटीन। फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा cos square eighteen degree equal to one minus root five का स्क्वायर करेंगे फाइव हो जाएगा, फिर वन का स्क्वायर करेंगे वन हो जाएगा, minus two root five upon sixteen. फिर नेक्स्ट स्टेप में हम फाइव और वन को ऐड कर देंगे तो हो जाएगा cos square eighteen degree equal to one minus bracket में six minus two root five upon sixteen. फिर नेक्स्ट स्टेप में हम एलसीएम ले लेंगे तो cos square eighteen degree equal to हो जाएगा sixteen minus in bracket six minus two root five upon sixteen. फिर नेक्स्ट स्टेप में माइनस से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें प्राप्त होगा cos square eighteen degree equal to sixteen minus six plus two root five upon sixteen. फिर नेक्स्ट स्टेप में हम सिक्सटीन में सिक्स को माइनस कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा cos square eighteen degree equal to ten plus two root five upon sixteen. फिर नेक्स्ट स्टेप में लेफ्ट से स्क्वायर हटा देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा cos eighteen degree equal to root over ten plus two root five upon sixteen. फिर नेक्स्ट स्टेप में cos eighteen degree equal to हो जाएगा root over ten plus two root five upon root over हम सिक्सटीन को लिख देंगे फोर इंटू फोर। फिर नेक्स्ट स्टेप में फोर बाहर हो जाएगा रूट के, तो फाइनली हम प्राप्त करेंगे cos eighteen degree equal to root over ten plus two root five upon four. यह रिजल्ट competitive exams और होम एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। हमें आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत होगा तो कमेंट्स करके बताइएगा, फ्यूचर में उसे सॉल्व करने का कोशिश किया जाएगा। Thanks.